नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे फीचर के गुण व उद्देश्य। तो आइए शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले जब आप ये प्रश्न लिखेंगे तो आप ये बताएँगे कि फीचर का अर्थ क्या है, उसकी परिभाषा क्या है, और उसके बाद अगर उद्देश्य पूछे गए तो उद्देश्य बताएँगे और गुण पूछे गए हैं तो गुणों के बारे में विस्तार से बताएँगे। वैसे तो मैं ये विषय, ये जो टॉपिक है फीचर का अर्थ और परिभाषा आपको करवा चुकी हूँ, लेकिन आपको ये ध्यान रहे कि प्रश्न कैसे तैयार करना है, इसलिए मैंने यहाँ पर इसको शामिल किया है कि फीचर का अर्थ और परिभाषा क्या है। देखिए, फीचर का शाब्दिक अर्थ है रूपरेखा या आकृति, यानी किसी रूपरेखा या आकृति को हम क्या कहते हैं, फीचर कहते हैं। पत्रकारिता के संदर्भ में अगर बात करें तो कोई भी विशेष घटना को लेकर जो आलेख लिखा जाता है, विशेष बात को लेकर आलेख लिखा जाता है, विचार को लेकर आलेख लिखा जाता है, उसे क्या कहते हैं, पत्रकारिता के संबंध में उसे फीचर कहा जाता है। अब इसकी परिभाषा देख लेते हैं। डॉक्टर विजय कुलश्रेष्ठ की परिभाषा है ये। ये कहते हैं कि फीचर एक ऐसा आलेख है जो समाचार पत्र के परिपार्श्वों में समाचार सहित रहित भावना से युक्त सम्मोहन वैचारिक क्षितिज का मनोरंजन परक संस्पर्श लिए हुए सरस और संक्षिप्त अभिव्यक्ति से संपन्न हो। यहाँ पर क्या कहना चाहते हैं कि फीचर क्या है, मुख्य रूप से एक आलेख है और इस आलेख की खासियत क्या है कि ये समाचार के परिपार्श्व यानी उसके बगल में ही समाचार से रहित होता है और इसमें क्या रहती है, भावना जुड़ जाती है, सम्मोहन जुड़ जाता है और विचारों पर ये आधारित होता है, लेकिन मनोरंजन से परिपूर्ण होता है। मनोरंजन का इसको स्पर्श रहता है, यानी मनोरंजन भी इसमें शामिल रहता है और ये एक सरस और संक्षिप्त अभिव्यक्ति से संपन्न होता है। उसे, उस आलेख को क्या कहते हैं, उस आलेख को फीचर कहा जाता है। ये कौन मानते हैं, विजय कुलश्रेष्ठ ऐसा मानते हैं। अब बात करते हैं फीचर के गुणों की। अगर फीचर के गुणों के बारे में बात करें तो सबसे पहला गुण है विश्वसनीयता का। देखिए, जब भी किसी फीचर की रचना की जाती है तो उसमें ये एक महत्वपूर्ण गुण है विश्वसनीयता का। फीचर चाहे किसी भी विषय पर लिखा जाए, किसी भी घटना पर लिखा जाए, किसी भी स्थान के बारे में लिखा जाए, लेकिन उसमें विश्वसनीयता होना बहुत ही आवश्यक है। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है कि जो हम भावना और कल्पना का मिश्रण लेते हैं फीचर के लिए, उस पर हमें नियंत्रण रखना होता है। यानी हम कल्पना को अगर बहुत ज़्यादा उसमें शामिल कर लेंगे, काल्पनिक चीज़ों को बहुत ज़्यादा उसमें शामिल कर लेंगे, तो हमारा जो फीचर है वो विश्वसनीय नहीं लगेगा और हमारा फीचर ज्ञानवर्धक सिद्ध नहीं होगा। इसीलिए हमें, हम जिस भी फीचर की रचना करते हैं, जिस भी फीचर को लिखते हैं, उसमें हमें ऐसी बातों को शामिल करना चाहिए, ऐसे विषयों को शामिल करना चाहिए कि जिस पर विश्वास किया जा सके, यानी वो विश्वसनीय हो। दूसरा क्या है, वैचारिकता।
इसमें क्या ध्यान में रखना होता है मुख्य रूप से कि जिस भी विषय पर फीचर लिखा जा रहा है, उसमें जानकारी देते समय जो लेखक है, वो अपने विचारों में तालमेल बनाए रखे। वो अगर तालमेल ख़त्म हो जाएगा, तारतम्य टूट जाएगा तो फीचर में जो अभिव्यक्त किए गए विचार हैं, वो भी अपनी सार्थकता सिद्ध नहीं कर पाएँगे या उस घटना से संबंधित जो जानकारी है वो पूर्ण नहीं हो पाएगी। इसलिए विचारिकता होना यानी विचारों में तारतम्य होना या क्रमबद्ध होना विचारों का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर हमें क्या ध्यान में रखना है कि जब भी फीचर की रचना की जा रही है तो फीचर में उन घटनाओं और उस विषय से जुड़ी हुई जो हमें बातें या तथ्य उसमें शामिल करने हैं, उनके पास हमें अपने विचारों से ही पहुँचना है। जो पाठक है वो विचारों से उनके पास पहुँचेगा तो हमें उनको इस प्रकार से अभिव्यक्त करना है कि वो उसमें जो वैचारिकता है वो क्रमबद्ध रहे और पाठक जब उसे पढ़े तो वो उसके साथ तारतम्य स्थापित कर ले। तीसरा जो पॉइंट है वो है परिस्थितिगत प्रासंगिकता, यानी परिस्थितियों के अनुसार प्रसंग को उठाना। इसमें हमें क्या ध्यान में रखना है कि जैसी परिस्थितियाँ हैं उसी प्रसंग को लेना चाहिए। मान लीजिए किसी व्यक्ति विशेष के बारे में लिख रहे हैं या किसी परिवेश विशेष के बारे में हमें बात करनी है, वहाँ की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक या धर्म से जुड़ी हुई परिस्थितियों, परिस्थितियाँ हमें प्रभावित कर रही हैं, उसके बारे में लिखना है तो हमें ये ध्यान में रखना है कि फीचर लिखते समय संबंधित घटना को प्रभावित करने वाली जो सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और धार्मिक परिस्थितियाँ हैं, उन पर भी हमें ध्यान देना ज़रूरी होता है। यानी जो हमारे पास प्रमुख घटना है, उस घटना को आधार बनाएँगे हम और उसके साथ जो जुड़ी हुई परिस्थितियाँ हैं, उसके आसपास जो तत्कालीन परिस्थितियाँ हैं, उन पर भी हम पूरा ध्यान देंगे। इसके साथ है संक्षिप्तता। संक्षिप्तता यानी जो भी विषय लिया जाता है उसको संक्षिप्त रूप से बताना, क्योंकि अगर हम इसको बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा घटना को करेंगे तो वो उबाऊपन लिए होगा। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि फीचर में जो भी घटना है उसका पूर्ण विवरण ब्यौरा ना देकर उसके जो उपयोगी तथ्य हैं उन्हीं को हम इसमें शामिल करें, जिससे कि उसको संक्षिप्त रूप में बताया जा सके या उसका विवरण या विश्लेषण किया जा सके। उसके बाद है मानवीय मूल्यों की प्रतिष्ठा। देखिए, प्रत्येक जो मानव है उसके मन में जो मानव मूल्य है वो स्थायी रूप से रहते हैं, जैसे दया है, ममता है, सहिष्णुता है, सहानुभूति या उदारता जैसे जो भाव हैं, ये स्थायी रूप से उसमें प्रतिष्ठित हैं। लेकिन हमें ध्यान क्या रखना है कि जब भी किसी फीचर का निर्माण किया जाए या किसी फीचर की रचना की जाए तो वो पाठक के मन के जो मानव मूल्य है उनका संरक्षण करें। यानी फीचर लिखते समय हमें इस बात का ध्यान रख रखना है कि जो हम फीचर लिख रहे हैं वो फीचर मानव के जो नैतिक मूल्य हैं, मानव मानवीय जो मूल्य हैं उनका हनन ना करे, बल्कि उन मूल्यों को ध्यान में रखते हुए ही हमें फीचर की रचना करनी चाहिए। क्योंकि किसी ने प्रत्येक व्यक्ति की अलग अलग उसकी रुचि और अभिरुचि होती है, उसका अलग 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 प्रकार के प्रत्येक व्यक्ति का स्वभाव होता है तो उन्हीं को ध्यान में रखकर हमें फीचर की रचना करनी चाहिए। उसके बाद है संवेदनशीलता। जो फीचर लेखक है, वो जब फीचर की रचना करता है तो उस फीचर के विषय से और उस फीचर की जो रचना है या वो जो फीचर लिख रहा है, उससे वो भावात्मक रूप से जुड़ जाता है। और ये लगाव स्वाभाविक भी है, क्योंकि फीचर एक भाव प्रधान रचना है। इसलिए इसे लिखते समय लेखक का विषय से भी सहज और स्वाभाविक लगाव होना अनिवार्य है। तो इसमें क्या होता है कि ये लगाव मन से होना चाहिए, न कि बुद्धि से, क्योंकि मन से जब लिखेगा तो उसमें संवेदना ज़्यादा होगी। तो जो लेखक है वो संवेदनशील होकर घटनाओं के बारे में या जो भी जिस पर भी वो फीचर लिख रहा है उसके बारे में जानकारी उसे देनी चाहिए। उसके बाद है मनोरंजकता। देखिए, फीचर लेखक को फीचर में मनोरंजन के गुण विकसित करने के लिए प्रभावशाली तरीके से उसको लिखना चाहिए। इसके लिए वो संवादात्मक शैली का प्रयोग कर सकता है, संबोधनात्मक शैली का प्रयोग कर सकता है, प्रश्नवाचक वाक्यों से वो फीचर को आकर्षक बना सकता है। और ये क्यों ज़रूरी है? क्योंकि उसको पढ़ने वाला जो पाठक है, जब उसका मनोरंजन होगा तो ही वो उसको पढ़ने में रुचि लेगा। और ये रुचि उसकी प्रारंभ से लेकर अंतिम पड़ाव तक बनी रहे या फीचर के अंत तक बनी रहे, इसके लिए ज़रूरी है कि फीचर प्रारंभिक अवस्था से लेकर उसकी पूर्णता तक वो मनोरंजक शैली में लिखा जाए। तो ये भी एक फीचर का महत्वपूर्ण गुण है। उसके बाद है सरल भाषा शैली। देखिए, जिस भी फीचर की रचना की जाती है उसकी भाषा पर विशेष काम किया जाना चाहिए या विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। इसके लिए क्या करना है कि फीचर को बोधगम्य बनाने के लिए उसकी जो भाषा है वो सरल सहज होनी चाहिए, लेकिन मन को अच्छी लगने वाली हो, ताकि जो पाठक है वो पढ़ने में रुचि ले। इसके साथ साथ जो शब्दावली है वो उलझन वाली ना हो, यानी शब्दों की शब्दों का जाल ना हो, उसमें पांडित्य प्रदर्शन करने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि सरल शब्दों से अच्छे भावों को अभिव्यक्त करके भी फीचर को आकर्षक बनाया जा सकता है। प्रसाद गुण शैली को इसमें प्रयोग करना महत्वपूर्ण रहता है या इसके लिए आवश्यक रहता है। इसके साथ साथ देखें तो जो फीचर है वो प्रेरक, भावात्मक और सरस रचना है, इसीलिए इससे पाठक का क्या होता है, ज्ञानवर्धन भी होता है, मनोरंजन भी होता है पाठक का। तो इसलिए इसकी जो शैली है वो विशेष रूप से ध्यान देने योग्य है कि भाषा सरल हो और जो शैली है वो संवादात्मक शैली हो सकती है, संबोधनात्मक शैली हो सकती है या प्रश्नात्मक वाक्यों का इसमें प्रयोग करके फीचर की रचना की जा सकती है। तो इन गुणों के माध्यम से फीचर को रोचक और उपयोगी बनाया जा सकता है।
अब बात करते हैं कि फीचर के उद्देश्य क्या होने चाहिए। सबसे पहला उद्देश्य होता है ज्ञानवर्धन, यानी ज्ञान को बढ़ाने वाला। जो फीचर है वो ज्ञानवर्धक होना चाहिए। इससे जो फीचर लेखक है उसके बौद्धिक, बौद्धिकता का हमें पता चलता ही है, लेकिन जो पाठक हैं वो भी उस फीचर को जब पढ़ें तो उनके ज्ञान में बढ़ोतरी हो या वृद्धि हो। इसीलिए फीचर लिखते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जिस घटना पर फीचर लिखा जा रहा है उसके रहस्यात्मक पक्ष को भी इसमें शामिल किया जाना चाहिए, जानकारी इसमें शामिल की जानी चाहिए। जिस भी विषय का फीचर लिखा जा रहा है उसके छुपे हुए भाग को भी इस घटना, इस फीचर में शामिल करना चाहिए। फीचर में जो घटना के आधार हैं, कारण क्या थे, उस सत्य की खोज की जानी चाहिए, जिससे क्या होगा कि जो पढ़ने वाला पाठक है उसके ज्ञान में वृद्धि होगी, ज्ञान में बढ़ोतरी होगी। दूसरा है दिग्दर्शन। देखिए, जो फीचर है उसमें तथ्य के साथ साथ सत्य का भी उद्घाटन होता है, यानी रहस्य सामने आता है निकलकर। तो इससे क्या है कि फीचर की सहज और मनोरंजक जो प्रस्तुति है वो पाठक को स्वस्थ मन के अनुकूल दिशा में सोचने का अवसर मिलते, अवसर उससे प्राप्त होता है। इसके साथ साथ देखें तो फीचर में जो विषय या घटना है उससे संबंधित जो नए तथ्य हैं वो भी पाठक का लगाव उत्पन्न करते हैं उस फीचर के प्रति। इससे पाठक नई दिशा में सोचने को विवश हो जाता है या प्रेरणा प्राप्त करता है, यानी इससे ज्ञान में वृद्धि होती है और जो विचार है वो व्यापक विचार होता है, क्योंकि जब समाचार है उसमें तो केवल हम एक घटना विशेष के बारे में जानते हैं, लेकिन फीचर में हम उसके रहस्य को भी अनुभव करते हैं कि उसमें क्या रहस्य था, क्या घटना थी, क्यों थी, यानी सभी चीज़ें तथ्यपरक जो बातें हैं वो स्पष्ट रूप से सामने आती हैं। उसके पश्चात जब हम उसको पढ़ते हैं हमारा उसके प्रति लगाव हो जाता है और इससे क्या होता है कि हमारा जो सोचने का स्तर है वो व्यापक हो जाता है। दिग्दर्शन यानी बड़ा विचार, हमारे जो सोचने की क्षमता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। उसके बाद अंतिम जो उद्देश्य है और महत्वपूर्ण है जो सबसे, वो है मनोरंजन। देखिए, जब भी हम समाचार पत्र पढ़ते हैं तो उसको हमारा मुख्य उद्देश्य क्या होता है, ज्ञान प्राप्ति के साथ साथ मनोरंजन को प्राप्त करना। और जो फीचर है उसके माध्यम से भी जो पाठक है उसका स्वाभाविक मनोरंजन होना आवश्यक है। इससे क्या होगा कि जो पाठक है उसका समाचार पत्र के प्रति लगाव उत्पन्न होगा। क्यों? क्योंकि उसे उस फीचर, जो फीचर के प्रति जब उसे लगाव हो जाएगा तो उसे बार बार पढ़ने को मन करेगा, किसी नए फीचर का उसे इंतज़ार रहेगा। तो इसलिए जो पाठक है वो अपना मनोरंजन किससे करना प्रारंभ कर देगा, समाचार पत्र के माध्यम से। तो इससे एक तो उसके ज्ञान में बढ़ोतरी होगी और दूसरा उसका मनोरंजन भी हो जाएगा। तो इसलिए जब भी फीचर लिखें वो इस उद्देश्य को ध्यान में रखें कि पढ़ने वाला जो पाठक है वो उसके प्रथम पंक्ति से लेकर उसकी अंतिम पंक्ति तक मनोरंजन करने वाली हो, ताकि पाठक को उसमें रुचि उत्पन्न हो। तो ये फीचर के प्रमुख उद्देश्य हैं। तो आज हमने किया, सबसे पहले हमने जाने फीचर का अर्थ और परिभाषा, उसके बाद फीचर के गुण और फीचर के प्रमुख उद्देश्य। उम्मीद करती हूँ कि आप बहुत अच्छे से इनको समझ पाए हो। बहुत बहुत धन्यवाद।